स्वागत है आपका हमारे Priyaadecode चैनल पे। मैंने अपने चैनल पे एक ऐसे विषय की शुरुआत की है जिसकी शायद ही किसी ने यूट्यूब पे बात की होगी, या बात भी की होगी तो अपने ध्यान नहीं दिया होगा। मैं हूँ प्रिया और मेरा जो चैनल है वो ब्यूटी का है। मैं अपने चैनल पे होममेड रेमेडी और आयुर्वेदिक चीज़ें शेयर करती हूँ, लेकिन एक मेरी इनर सोच थी जिसको मैंने आपके साथ शेयर किया और मुझे पता है आप भी इससे ज़रूर कनेक्ट हो पाएंगे। मेरे हिसाब से ना सुंदरता ना दो तरह की होती है, सिर्फ चेहरे की सुंदरता सुंदरता नहीं होती है। सुंदरता हमारे, जैसे ये हमारा शरीर है और ये हमारे शरीर का एक फेस है, मतलब शरीर का हमारा चेहरा है, वैसे ही हमारी आत्मा है उसका भी एक चेहरा है। हम अपने चेहरे की सुंदरता के लिए, अपने चेहरे को ग्लोइंग बनाने के लिए, अपने चेहरे को बेदाग बनाने के लिए न जाने क्या क्या करते हैं, कॉस्मेटिक चीज़ें और आयुर्वेदिक चीज़ें, इसके साथ साथ होममेड रेमेडी, डाइट सब कुछ करते हैं। इसी की दीवानगी को यूट्यूब पे देखते हुए कि अपने चेहरे की सुंदरता को बरकरार रखने के लिए न जाने इतनी दीवानगी है कि न जाने लोग क्या क्या करते हैं। इसी की दीवानगी को देखते हुए मैंने अपने चैनल पे एक चैप्टर स्टार्ट किया, सोल डस्टिंग। सोल डस्टिंग यानी जैसे हम अपने चेहरे को बेदाग बेदाग बनाना चाहते हैं, अपने चेहरे को ग्लोइंग बनाना चाहते हैं, वैसे ही हमें अपने आत्मा को भी, अपनी जो अंदर की इनर ब्यूटी है ना, उसको भी ग्लोइंग बनाना है, चमकदार बनाना है और बेदाग बनाना है। और यकीन मानिए जब आप अपने इनर ब्यूटी पे काम करने लगेंगे ना, तो आपको किसी भी श्रृंगार की, किसी भी कॉस्मेटिक चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपको किसी भी श्रृंगार की और किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब आपकी अंदरूनी सुंदरता और ऊपरी सुंदरता दोनों बेदाग और चमकदार होगी ना, तो फिर आपको किसी श्रृंगार की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे आप अपने चेहरे पे सबसे जो स्ट्रॉन्ग चीज़ क्या होती है वो आयुर्वेदिक होती है। जैसे आप अपने चेहरे पे आयुर्वेदिक चीज़ें लगाना पसंद करते हैं ना, वैसे ही अपने अंदर की सुंदरता को भी आयुर्वेदिक बनाइए। मेरे हिसाब से आयुर्वेदिक का जो मतलब होता है ना, वो होता है प्योर, मतलब जो किसी को हार्म नहीं करे, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाए। कॉस्मेटिक चीज़ें बेशक नुकसान पहुंचा देती है, लेकिन आयुर्वेदिक चीज़ें नुकसान नहीं पहुंचाती है। वैसे ही हम हमें अपनी अंदर की आत्मा को भी बिल्कुल प्योर आयुर्वेदिक बनानी है। सोल डस्टिंग part 1 में मैंने बात की थी कि कैसे हमारे हमारा जो चेहरा है उस पर ब्लैक हेड्स हो गया है, चुगली रूपी ब्लैक हेड्स, उसको ठीक कैसे करना है। जैसे हमारा चेहरा है ना, हमारे चेहरे पे ब्लैक हेड्स हो जाते हैं तो हम न जाने क्या क्या करते हैं, स्क्रब करते हैं और बहुत सारी चीज़ें लगाते हैं, आयुर्वेदिक और कॉस्मेटिक दोनों लगाते हैं, चेहरे को स्क्रब करते हैं, चेहरे की साफ़ सफाई रखते हैं कि ये ब्लैक हेड्स जो होते हैं ना वो गंदगी से होते हैं, तो हम अपने चेहरे को क्लीन करते हैं, स्क्रब करते हैं। सेम वैसे ही मेरे मेरे मेरा जो आत्मा रूपी अं-, अंदर सोल का जो फेस है ना, उस पर भी ब्लैक हेड्स हो रखे हैं और उसको ठीक कैसे करना है उस पर हमने बात किया था। उसका लिंक मैं आप डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, उसको आप ज़रूरी देखिएगा, खूबसूरती का ना मायने बदल जाएगा।
आज हम बात कर रहे हैं कि हमारा जो चेहरा है, मान के चलिए मेरा जो चेहरा है उस पर झाइयाँ हो रखी हैं। और झाइयाँ किस चीज़ की और झाइयाँ कैसे होती है? जो सूरज की सीधी किरण हमारे चेहरे पे पड़ती है ना, उससे हमारा जो स्किन है, ऊपरी स्किन वो जल जाता है विटामिन की कमी से। इसके साथ साथ प्रॉपर डाइट ना लेने से और डेली रूटीन अच्छी ना होने से। वैसे ही हमारी जो अंदर की आत्मा है ना, उसके लिए भी सेम चीज़। वैसे ही सेम हमारे आत्मा रूपी चेहरे पे झाइयाँ हो गई है। और ये झाई कैसे हुई है? सेम वैसे ही हुई है जलन से। चाहे वो लकड़ी हो, चाहे इंसान हो या रुई हो, जब जलता है ना तो सिर्फ राख ही बचती है। वैसे ही हमारी जो आत्मा रूपी चेहरा है उस पर झाइयाँ हुई हैं लोगों के जलने से। हम ना हमेशा किसी ना किसी चीज़ से जलने लगते हैं, किसी इंसान से जलने लगते हैं, कूड़ने लगते हैं, और वो कुढ़न, वो जलन ना हमें ही नुकसान पहुंचाती है, लेकिन हमें अंदाज़ा नहीं होता है कि हमें कितनी ज़्यादा ये डिस्टर्ब कर रही है हमारी आत्मा की सुंदरता को, हमारी हेल्थ को, और हम उसकी परवाह बिल्कुल ही नहीं करते हैं। मैंने जैसे बताया कि जलने का ना सिर्फ एक ही नतीजा होता है, राख होना। वैसे ही चाहे वो लकड़ी हो चाहे इंसान हो, वैसे ही हम लोगों से जल के, लोगों से कुड़ के अपना बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहे हैं। लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ पे कहना चाहूँगी कि आपको सोचना चाहिए कि जलने से क्या फ़ायदा हो रहा है, उल्टा हमारा नुकसान ही हो रहा है। अगर सामने वाला का कुछ हो तो आप एक बार करके ट्राई भी करते, लेकिन कुछ भी नहीं होगा। सामने वाला है ना जैसे है वैसे ही रहेगा, लेकिन आप अपनी आत्मा को, अपने चेहरे को गंदा कर रहे हो, इसके साथ साथ आप अपनी एनर्जी को भी वेस्ट कर रहे हो। दूसरी चीज़, आप अपने आप को ना नीचा कर रहे हो, क्योंकि जब आप किसी से जलते हो ना, कूड़ते हो ना, तो आप अपने आप उस इंसान को ऊपर देखते हो, अपने अपने खुद को नीचे देखते हो, तो आप अपने आप को नीचे देखने लगते हो, इसीलिए आप जलने और कुढ़ने लगते हो। और जब आप अपने आप को ही नीचे देख रहे हो तो आपको कोई ईश्वर या कोई चीज़ भी आपको कैसे ऊपर उठा सकती है। कहते हैं ना कि जैसे मन में सोचते हैं सेम वैसे ही चीज़ें हमारे साथ होती है। तो जब आप खुद को ही नीचे समझ रहे हो तो आप कैसे, आपकी आपको दुनिया की कोई शक्ति नहीं है कि जब आप खुद नीचे सोच रहे हो तो आप नीचे ही रहोगे, आपको दुनिया की कोई शक्ति ऊपर नहीं पहुंचा सकती है। तो उल्टा ये नुकसान हो गया कि हम जैसे हैं मतलब और नीचे आप जा रहे हो। इसके साथ साथ फिर मैं बोलना चाहूँगी, आप अपनी आत्मा को गंदा कर रहे हो, अपने अब आत्मा रूपी चेहरे को मतलब चेहरे पे दाग बना रहे हो, और अपने स्वास्थ्य को भी, अपने हेल्थ को भी नुकसान पहुंचा। से पूछ, अब आप मेरे मेरे से यहाँ पे पूछना चाहोगे कि आपको कैसे पता कि उसको मैं ऊपर और ख़ुद को नीचे देख रहा हूँ, तो मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगी कि कभी भी ना नदियाँ उमड़ती हैं समुद्र की तरफ जाने के लिए, <clears throat> समुद्र नहीं उमड़ता है नदियों की तरफ आने के लिए। यानी जो बड़ा होता है ना उसी से लोग जलते हैं, नीचे वाले से कोई जलता नहीं। आप खुद अपने मन में सोच के देखो, जो आपसे बुरा हो आपसे अच्छा नहीं हो, आपसे उसकी कंडीशन अच्छी नहीं हो, क्या आपको कभी भी उससे जलन हो सकती है? नहीं होगी। अभी आपको आपका, आप अपनी मन से पूछ के देखो, आपको आपका जवाब मिल गया होगा कि नहीं होगी। तो दूसरी चीज़, आप अपने आप को नीचे देख रहे हो उससे तो जल रहे हो। अब हमारे चेहरे का जो दूसरा कारण था झाइयाँ होने का, वो क्या था? विटामिन की कमी से। सेम ऐसे ही हमारी जो सोल है उसमें भी विटामिन की कमी हो गई है। विटामिन क्या है? ये है अध्यात्म, एक कनेक्शन, किसी चीज़ से कनेक्ट होना। वो हम नहीं कर पा रहे हैं, हम इधर उधर भाग रहे हैं, इधर उधर चीज़ें देख रहे हैं और इधर उधर कर रहे हैं, हम किसी एक चीज़ से कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं। तो आप जिस भी धर्म के हो, आप जिस जहाँ से भी बिलोंग करते हो, एक कोई ना कोई कनेक्शन बनाओ इस ईश्वर से, क्योंकि ईश्वर ना कोई, ईश्वर का कोई धर्म नहीं होता, ईश्वर दस तरह का नहीं होता, सिर्फ ईश्वर एक ही है। क्योंकि अगर ईश्वर एक नहीं होता, अगर सूरज एक नहीं होता, दस होते तो धर्म हर जाति के सूरज अलग होते। तो ईश्वर सिर्फ एक होता है। आप जिस धर्म के हो, जिस जगह से हो, उस चीज़ से एक, उस एनर्जी से, उस डिवाइन से ना एक कनेक्शन बनाना सीखो। वो आपको विटामिन ना आपकी अंदर की खूबसूरती को बहुत ही निखारेगा। जब उससे कनेक्शन होगा ना तो आपके अंदर बुराई ऐसे ही नहीं आएगी। तीसरी चीज़ें क्या थी कि डाइट अच्छा ना होने से और डेली रूटीन में डाइट फॉलो ना करने से। तो हमारी आत्मा की जो डाइट है ना, वो अच्छी चीज़ें पढ़ना, अच्छी चीज़ें देखना, जो हम देखते हैं और जो हम लिखते हैं पढ़ते हैं, उसका सीधा असर हमारे दिमाग पे होता है। तो हम अच्छी अच्छी किताबें पढ़ें, अच्छी अच्छी चीज़ें देखें और किताबों से ना दोस्ती कर लें। मेरे को लगता है कि फालतू टाइम इधर उधर वेस्ट करने से ना किताबों से दोस्ती करनी चाहिए। अच्छी किताबें, हम अच्छी अच्छी किताबें पढ़ें। अब यहाँ पे ना डेली रूटीन से मतलब है कि थोड़ा सा एक्सरसाइज, योग भी करें और थोड़ा सा मेडिटेशन भी करें। ये भी आपकी सोल डस्टिंग में ना, आपकी आत्मा की सुंदरता में बहुत ही ज़्यादा काम देने वाली है। आपके आसपास ना एक पॉजिटिव वाइब्रेशन कनेक्ट होगी और जब आप अपने चेहरे की सुंदरता के साथ साथ ना जब आप अपने सोल डस्टिंग पे काम करने लगोगे ना, तो यकीन मानो आपकी वाइब्रेशन, आपकी थिंकिंग और आपका जो सो मतलब खूबसूरती का मतलब है ना, और आपके चेहरे की भी खूबसूरती बदल जाएगी। आप खुद यकीन करोगे कि मेरे साथ क्या हो रहा है। मतलब आपको सुनने में मजाक लग रहा होगा कि ऐसे ही बोल रही हूँ, लेकिन आप एक महीने तक इसे करके देखिए, आपकी खुद की एनर्जी ना आपको बता देगी कि क्या चेंजेस आ रहा है आपकी लाइफ में। तो अपने आप से प्यार कीजिए, अपने आप को तराशिए, अपनी ताकत पहचानिए जो आपको ईश्वर ने दिया हुआ है, स्पेशल जो आप में है उसको ढूंढने में, उसको तराशने में आप अपने कीजिए, ना कि इधर की उधर की चीज़ों में टाइम वेस्ट कीजिए। सोल डस्टिंग part 2 वीडियो में आज के लिए बस इतना ही। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, इस वीडियो को लाइक कीजिए ना कीजिए, लेकिन इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ज़रूर, क्योंकि शेयर इसलिए कीजिएगा कि चारों तरफ जो चेहरे की सुंदरता है उसकी दीवानगी चारों तरफ फैली हुई है, लेकिन चेहरे के साथ साथ हमें अपने सोल को भी ब्यूटीफुल बनाना है। सबको शेयर कीजिए ताकि सबको पता चले, चारों ओर पॉजिटिव एनर्जी, खुशियाँ फैलें।